नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan For You में। दोस्तों आज 22 तारीख है, यानी कि 22 दिसंबर, और आज पेट परीक्षा की आंसर की पर ऑब्जेक्शन करने का अंतिम दिन है। दोस्तों बात करेंगे कि किस शिफ्ट में कितने प्रश्न गलत हैं और किन-किन प्रश्नों पर छात्रों ने आपत्तियां दर्ज कराई हैं अभी तक, ठीक है, और किन-किन प्रश्नों पर सभी को नंबर मिलने वाले हैं और रिवाइज्ड आंसर की जो है वो कब तक जारी होगी और क्या जो आपत्ति करेगा उसी को नंबर मिलेंगे या सभी को नंबर दिए जाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं आपका 15 अक्टूबर की पहली शिफ्ट। देखिए इस शिफ्ट में जहां तक मुझे लगता है और जहां तक छात्रों ने मुझे भेजा है तो इस शिफ्ट में कोई भी प्रश्न गलत नहीं है या आंसर गलत नहीं है। एक आध अगर होगा तो उस पर छात्रों ने आपत्ति दर्ज करा दी होगी। दोस्तों बात कर लेते हैं 15 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट की। तो अगर मैं 15 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट की बात करूं तो जहां तक जानकारी मुझे अभी तक मिली है कि किन-किन प्रश्नों पर 15 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट वाले छात्रों ने आपत्तियां दर्ज कराई हैं, तो अभी तक जो जानकारी मिली है उसके आधार पर बता रहा हूं, 4 प्रश्नों पर छात्रों ने आपत्ति दर्ज कराई है 15 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट में। देखिए एक तो पहला प्रश्न आपका ये था कि भारत को ब्रिटिश नियंत्रण से मुक्त करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन किसने किया था, तो आयोग ने इसका आंसर सुभाष चंद्र बोस दिया था, जबकि इसका जो आंसर है वो आपका आना चाहिए कैप्टन मोहन सिंह। ठीक है, अब UPSSSC इस प्रश्न पर क्या फैसला करता है वो देखने वाली बात होगी, बाकी इस पर छात्रों ने आपत्ति दर्ज करा दी है। दोस्तों अगला प्रश्न है आपका 1969 में कितने प्रमुख निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो इसका आंसर तो 14 है और इसका जो आंसर है वो UPSSSC ने दिया हुआ है नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका नंबर जो है आपका 14 पर इसका सही आंसर होगा और इसका जो आंसर है UPSSSC को चेंज करना पड़ेगा हर हाल में। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका रीजनिंग का। देखिए इस प्रश्न का उत्तर UPSSSC बदले या ना बदले इसके बारे में कंफर्म नहीं हूं मैं, क्योंकि ये सवाल रीजनिंग का है और रीजनिंग का एक सवाल बहुत सारे तरीकों से हो सकता है। ठीक है, हालांकि UPSSSC ने इसका आंसर 301 दिया हुआ है, लेकिन छात्रों ने इसका जो आंसर है बहुत छात्रों ने 401 भी लगाया है। 401 क्यों लगाया था? क्योंकि जब आप 4 और 1 को जोड़ते तो आपका 5 आता है और बाकी जितनी और 3 संख्याएं हैं उनके अंकों को जोड़ने पर एक सम संख्या आती थी, जबकि यहां केवल विषम संख्या आती है। तो 401 भी इसका आंसर है। अब UPSSSC क्या फैसला करता है वो देखने वाली बात होगी। दोस्तों जो अगला प्रश्न है अंतिम, वो आपका ये प्रश्न है, यदि वर्ष के दौरान, तो ये वाला प्रश्न है, इसका जो आंसर है ये बहत्तर Seven two five zero zero दिया हुआ है, ये आपका गलत है। तो इस प्रश्न को भी UPSSSC हो सकता है सभी को नंबर दे, और हो सकता है दोस्तों एकदम कंफर्म है कि इसके नंबर सभी को मिलेंगे। ये सवाल आपका बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो देखिए 15 अक्टूबर में सेकंड शिफ्ट की बात करूं तो तीन प्रश्न तो कंफर्म है जिनके नंबर छात्रों को दिए जाएंगे या कुछ का आंसर बदलेगा। तीन प्रश्नों में बदलाव करना पड़ेगा। एक तो आपका ये वाला हो गया कंफर्म है, और एक आपका देखिए इस पर अभी श्योर नहीं है, ठीक है। दूसरा प्रश्न आपका है ये वाला, इसका आंसर UPSSSC को बदलना पड़ेगा, और एक आपका हो गया ये वाला प्रश्न। तो कम से कम तीन प्रश्नों में बदलाव आयोग को रिवाइज्ड आंसर की में करना ही करना है 15 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट में। और बाकी और आपने किस प्रश्न पर आपत्ति दर्ज कराई है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब बात कर लेते हैं 16 अक्टूबर की फर्स्ट शिफ्ट। देखिए अगर मैं 16 की पहली शिफ्ट की बात करूं तो इसमें आपके दो प्रश्न ऐसे हैं जिनमें गड़बड़ है और दो प्रश्नों पर छात्रों ने आपत्ति दर्ज कराई है, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूं 16 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट में, तो इसमें भी दोस्तों काफ़ी गलतियां हैं। कम से कम तीन या चार प्रश्न ऐसे हैं जिनके आंसर या तो गलत दे रखे हैं या वो प्रश्न ही गलत हैं। तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि 15 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट और 16 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट सबसे अधिक जो गलत प्रश्न है या इन पर आंसर UPSSSC ने गलत दिया हुआ है वो यही दो शिफ्ट हैं, 15 की सेकंड और 16 की सेकंड, ठीक है। तो 15 की सेकंड के आपके चार प्रश्न, 16 की फर्स्ट के आपके दो प्रश्न और 16 की सेकंड के आपके चार प्रश्न। तो कुल मिलाकर इनमें आयोग को बदलाव करना पड़ेगा और UPSSSC जो है रिवाइज्ड आंसर की में आपको ये पूरा जो ब्यौरा है वो देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगली बात है रिवाइज्ड आंसर की UPSSSC PET की कब तक जारी करेगा। तो भैया आप ये मानकर चलिए कि जनवरी के प्रथम सप्ताह में या शुरुआत में ही, जनवरी की बिल्कुल शुरुआत में ही आपको पेट की रिवाइज्ड आंसर की देखने को मिल जाएगी। और रही बात इसके परिणाम को लेकर, तो भैया परिणाम इस पर बहुत तेजी के साथ परिणाम पर काम चल रहा है और आपको 15 से पहले पहले यानी कि जनवरी 15 से पहले पहले इसका परिणाम भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों जो प्रश्न गलत हैं उनके नंबर सभी को दिए जाएंगे, चाहे उन्होंने प्रश्न को सॉल्व किया हो या ना किया हो। प्रश्न गलत है नंबर सभी को मिलेंगे। जो आपत्ति दर्ज करेगा नंबर उसी को मिलेंगे। दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जिस छात्र ने आपत्ति दर्ज कराई है नंबर उसी को मिलेंगे, ऐसा नहीं है। अगर आपत्ति एक छात्र ने भी दर्ज करा दी है तो उसका नंबर सभी छात्रों को दिया जाएगा। अगर एक शिफ्ट में 5 लाख छात्र बैठे हैं तो 5 लाख के 5 लाख छात्रों को उसका नंबर मिलेगा, अगर एक छात्र ने भी आपत्ति दर्ज कराई है तो, ठीक है।
तो दोस्तों ये हो गया पेट की रिवाइज्ड आंसर की आने से पहले आपका आपत्ति पर एक वीडियो, और इस भर्ती को लेकर या किसी और भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।